नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ था, जिसको लगातार कहा जा रहा था कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, क्या वास्तव में वो एग्रीमेंट हुआ था और उसके लिए उपेंद्र कुशवाहा के बाहर होते ही रास्ता खुल जाएगा? इस पर चर्चा हो ही रही थी कि इसी बीच में एक चर्चा गरमा गई और चर्चा गरमाई इसलिए कि भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार के बयानों को लेकर के रिएक्शन देना शुरू हो गया। आपको याद होगा कि हाल फिलहाल में ही दो दिन पहले एक अधिवेशन हुआ था वाम दलों का, सीपीआईएमएल के अधिवेशन में नीतीश कुमार भी शिरकत करने गए थे और उस मंच पे तेजस्वी यादव के साथ साथ कांग्रेस के नेता भी मौजूद थे। इन सारी बातों को लेकर के 2024 के चुनाव की भी तैयारियों को लेकर के चर्चाएँ हुई और कांग्रेस को निर्णय लेने की बात कही गई कि दो हज़ार चौबीस में कैसी रणनीति होनी चाहिए और विपक्षी एकता को लेकर के किस तरह से मजबूत करना चाहिए। यदि कांग्रेस इस बात पर तैयार हो जाए तो 2024 में भाजपा को 100 सीटों पर सिमटा दिया जाएगा, ऐसी बातें नीतीश कुमार ने कही। नीतीश कुमार के सलाह पर कांग्रेस नेता सलमान खुर्शीद ने कहा कि नीतीश कुमार जी को जो सोच रहे हैं वो कांग्रेस भी सोचती है, बस बात इतना ही है कि पहले आई लव यू कौन कहेगा। इसका सीधा मतलब है कि अभी मामला जो है ठंडे बस्ते में था, वो धीरे धीरे अब गरमाने लगा है। लालू प्रसाद के सिंगापुर से आने के बाद कई चीज़ें बदली हैं, कई परिस्थितियां बदली हैं और रणनीति का एक नया रास्ता भी खुला है। लालू प्रसाद राजनीतिक रूप से काफ़ी सशक्त माने जाते हैं और चीज़ों को अपने पक्ष में करने के लिए जाने जाते हैं। आपको बता दें कि जो संवाद कांग्रेस और तेजस्वी यादव के साथ साथ नीतीश कुमार के बीच में बंद हो गया था, लालू प्रसाद के आने के बाद वो संवाद एक बार फिर से शुरू हो गया है। जैसे ही 100 सीटों पर समेटने की बात की गई तो भाजपा बौखला गई। भाजपा को इससे पहले भी जदयू ने परेशान किया है और ललन सिंह ने बयान दिया था कि 40 सीटों पर रोक देंगे और 40 सीटों पर रोकते ही भारतीय जनता पार्टी देश की सत्ता पर पहुंचने में अक्षम हो जाएगी, उसके पास आंकड़े पूरे नहीं होंगे और देश का कोई भी राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी के साथ समर्थन करने को तैयार नहीं होगा, क्योंकि सभी को लगता है कि भारतीय जनता पार्टी इस देश को कहीं ना कहीं पीछे ढकेल रही है। इन सब बातों को लेकर के पक्ष विपक्ष में चल ही रहा था कि इसी बीच में लालू प्रसाद की रणनीति साफ नजर आने लगी। सलमान खुर्शीद के बयान के बाद ये बात साफ नजर आने लगा कि लालू प्रसाद ने जिस तरह से रणनीति बनाई है, उस रणनीति का हिस्सा कांग्रेस भी बनने के लिए तैयार है। इससे पहले भी हमने आपको बताया था कि कई राज्यों के मुख्यमंत्री से मिलकर तेजस्वी यादव ने लालू प्रसाद के इशारे पर उनकी प्लानिंग के तहत मुलाकात किया था और मुलाकात के बाद एक कॉमन एजेंडा बनाने की बात की गई थी और भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध एक मजबूत गठबंधन की भी बात की गई थी। इन सारी बातों पर भारतीय जनता पार्टी के एमएलसी नवल किशोर यादव ने कहा है कि नीतीश कुमार एक समय कहते थे कि भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें ज़बरदस्ती मुख्यमंत्री बनाया है, लेकिन वह आज भी कुर्सी नहीं छोड़ रहे हैं। इसका सीधा मतलब है कि नीतीश कुमार कुर्सी नहीं छोड़ेंगे और अगर ये समझते हैं तेजस्वी यादव कि नीतीश कुमार उन्हें कुर्सी दे देंगे तो ये उनकी सबसे बड़ी भूल है, उन्हें ज़बरदस्ती कुर्सी छीननी पड़ेगी। इन सारी बातों के बाद अब एक तरफ जहां लालू प्रसाद के चक्रव्यूह में कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार पूरी तरह से अझुरा गए हैं और अगर कांग्रेस के तरफ से जरा सा भी इशारा किया गया कि वो अपने खेमे में नीतीश कुमार को लेने वाली है और उनके नाम पर विचार किया जा सकता है, तो ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार से CM की कुर्सी छीनने में सफल हो जाएगी राष्ट्रीय जनता दल और तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बन सकते हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक बड़ा हर्डल था उपेंद्र कुशवाहा, उनको पार्टी से अब बाहर का रास्ता दिखाने की पूरी तैयारी हो चुकी है। संभावना व्यक्त की जा रही है कि आज कोई बड़ा फैसला दोनों खेमे से, उपेंद्र कुशवाहा और जदयू खेमे से हो सकता है। इन सारी बातों को लेकर के अभी चल ही रहा था कि इसी बीच में तेजस्वी को कुर्सी सौंपने की बात भी सामने आ गई। आपको बता दें कि लालू के गेयर में कहा जा रहा है कि फंस गए हैं नीतीश, अब तेजस्वी को कुर्सी सौंपने के अलावा उनके पास कोई रास्ता नहीं है। वहीं आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि अगर नीतीश कुमार में गट्स है, हिम्मत है, तो वो तेजस्वी यादव को कुर्सी सौंप करके और भारतीय जनता पार्टी के सामने, नरेंद्र मोदी के सामने नेतृत्व संभालें। लेकिन ऐसा संभव नहीं है क्योंकि नीतीश कुमार इतनी बार पाला बदल चुके हैं कि उन्हें कोई भी स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। इतना ही नहीं, नीतीश कुमार दोनों हाथ से खाली जाएंगे, हाथ का भी जाएगा और पैर का भी जाएगा, ये तो साफ है। क्या होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन अब तेजस्वी यादव कुर्सी के तरफ बड़ी तेज़ी से बढ़ रहे हैं। देखना दिलचस्प होगा कि क्या नीतीश कुमार आगे बढ़ करके देते हैं या फिर कोई और रास्ता निकलता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।